ये गाईज बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर आज है एक अक्टूबर 2020 और आज था डी फार्मा फार्मा फाइनल यह का लास्ट एक्जाम फार्मसेटिकल केमिस्ट्री का जो आज का एक्जाम था वो बहुत ज़्यादा टफ आये था क्यूंकि क्लासिफिकेशन नहीं किया है जाके कर लिजिए और पिछले अगर आपको छे पेपर देखने 2020 के डी फार्मा फाइनल यह के तो आई बटन पर क्लिक कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे लिया है पेपर होगा तो यह है हमारा फार्मसेटिकल केमिस्ट्री का पेपर पेपर इसमें से दो कर दे ते मैंने बी और शी वाला की अरा फार्मसेट्री करके पार्ट दिये गाएँ इसमें से दो करने थे मैंने बी और एवाला की आ रहाँ Q2 है हमारा answer any two of the following A, B, C करके part दिये गा है define and classify the antibiotic with suitable example और दूसरा describe briefly about anti-neoplastik drug और C वाला define saponamide with the example write a note on quantity max of roll Q3 में हमारे तीन पार्ट है write in detail about any two of the following पहला anti-cholinergic दूसरा anti-thyroid drug और तीसरा anti-fungal drug Q4 है give physical chemical properties, chemical structure and uses of any four of the following पहला aspirin, दूसरा dye, इथाल, इथार तीसरा प्रोकेन, क्लोर्ट्रोमर्जीन और लास्ट में हमारे दिया है प्रोपेनो, लॉल तो इसमें से हमें करने थे पूरे चार करने थे तो A, B, C और D वाला मैंने किया था और फाइव और लास्ट वाले कोश्चन है हमारा write the popular market brand name and chemical structure of any, all of the following तो chemical structure की दो कोश्चन आएथे, एक इसमें भी chemical structure बनाना था और इसमें भी हमें chemical structure बनाना था तो पहला है हमारे reform sin, दूसरा maternity indazole, तीस साइड डाइजी पाम, चौथा है salbutamol और पांच मौल last है हमारा ibuprofen तो यह हमारा खतम हो गया यहाँ पर question paper, तो जितनी भी question थे, सब 16 marks के question थे सब 16 marks के question थे 18 marks का paper था, और 3 घंटे में करना था अब देखते हिंदी वर्जन हिंदी वर्जन भी same ही है हिंदी वर्जन भी सब same ही है दिया हुआ इसमें भी 5 ही question है और इतनी भी question है सब 16 marks के यह था हमारा हिंदी वारा paper तो तो यह था हमारा pharmaceutical chemistry का paper paper हो चुका अब हमें इसकी जरूरत नहीं है I hope कि आपका यह वारा paper अच्छे से हुआ होगा क्यूंकि अपकी वारा paper बहुत ज़्यादा tough आये था lengthy नहीं था पर आपको main main लिखना था जो भी हमारी question कहते हैं और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग्यों तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों को साथ में WhatsApp Facebook ग्रूप में इस वीडियो को ज़रूर शेयर करेगा कि उन्हें पता चलिया कि 2020 में डी फार्मा फाइनल लियागा फार्मसेटिकल क्यमेश्टी सेकंड का कौन सा पेपर आया था और हमारी चैनल सब्सक्राइब करने तो बिल्कुली मत भूलेगा क्योंकि हम आपके लिए ऐसी इंफर्मेटिव वीडियो लाते रहते हैं थैंक्यू